सर कैसे हैं आप, सबसे पहले बताइए।
मैं बहुत अच्छा हूँ पूजा जी, और आप कैसी हैं?
मैं अच्छी हूँ। अ, क्या चल रहा है, कुछ बताएंगे क्या प्रोजेक्ट्स पर तैयारी क्या तैयारी चल रही है?
पहले तो मैं अपने जितने भी भोजपुरिया दर्शक हैं, मैं डायरेक्टर लालू पंडित आप लोग को प्रणाम करता हूं और लहरें भोजपुरिया को आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कीजिए और देखिए, बहुत अच्छी चैनल है। मैं हर वक्त इंटरव्यू देते रहता हूँ। हाँ पूजा जी बताइए।
जी। अ, फ़रिश्ता शूट कर कर आए आप सर खेसारी जी के साथ, कुछ बताइए फ़रिश्ते के बारे में।
<clears throat> ये फ़रिश्ता एक बहुत अच्छी सब्जेक्ट थी फ़रिश्ता, जिसमें खेसारी जी का टोटल चार गेटअप एक अलग है। मेरे ख्याल से खेसारी जी अभी तक जितनी भी फिल्में उन्होंने किया है, शायद वो अलग हटकर किरदार है इस फिल्म में उनका। तो एक अलग सब्जेक्ट है, मैं तो यहाँ रिवील नहीं करूँगा क्या है, लेकिन एक बहुत अच्छी सब्जेक्ट है और बहुत अच्छी फिल्म बनी है। शायद आप लोगों को खबर मिला ही होगा। अभी पोस्ट पे एडिट ऑलमोस्ट कंप्लीट हो चुकी है, अब डबिंग में हम लोग जाएंगे फ़रिश्ता का।
जी। फिल्म में एक्ट्रेस है, अ, उनके बारे में क्या कहना चाहेंगे?
जी फिल्म में खेसारी लाल यादव जी हैं, मेघाश्री जी हैं, पूजा गांगुली जी हैं, अमित शुक्ला जी हैं, श्रद्धा नवल जी हैं, रिंकू भारती हैं, खुशबू यादव हैं, <clears throat> सोनू पांडे हैं, प्रकाश जैस जी हैं। बहुत ऐसे सारे कलाकार हैं इसमें जिन्होंने अपना बखूबी अपना किरदार निभाया है इस फिल्म में। और जैसे मैंने सोचा था हर किरदार को जब कास्ट करते वक्त, तो उन्होंने अपना सौ प्रतिशत इस फिल्म के लिए दिया है उन्होंने, हर कलाकार ने।
जी। अ, मेघाश्री के बारे में जानना चाहूँगी, खेसारी जी के साथ उनकी बैक टू बैक कई सारी फिल्में हैं, तो कैसी है दोनों की जोड़ी, आप केमिस्ट्री कैसी है दोनों की जोड़ी में?
नहीं, मेघाश्री जी के साथ मेरी तो पहली फिल्म थी। बहुत अच्छी कलाकार हैं और बहुत नेचर की अच्छी हैं। अपनी मतलब भोजपुरी भाषी न होते हुए भी आ, मैं जो देखता था सेट पे, मतलब पहले डायलॉग लेकर फिर सर एक, तो हर वक्त वो सीन में करेक्टर में वो रहना अच्छा है, अच्छी हैं। केमिस्ट्री तो चलिए हर हीरो काम ये है, बैक टू बैक उनकी तीन चार फिल्में हैं, तो ऊपर वाला करे केमिस्ट्री अच्छी चले, जोड़ी अच्छी चले, तो मुझे तो अच्छा लगा मेघाश्री जी के साथ काम करके।
अ, फिल्म का जैसे कि गेटअप, आपने कहा कि खेसारी जी का गेटअप काफ़ी चेंज हुआ है, सोशल मीडिया पर अ, एक एक फ़ोटोज़ वायरल हो जाते थे फिल्म के सेट से, अ, कुछ बताना चाहेंगे क्या अ, जो गेटअप है वो कैसे चुना गया है, क्या क्या खासियत है?
जी। नहीं, वो जो हमारी कहानी थी, कहानी के डिमांड पे ही उनका कैरेक्टर ये किया गया है। और हर मतलब दो तीन जो गेटअप हैं, गेटअप मतलब कहानी के डिमांड पे ही वो चेंजेस हैं। तो जो वायरल हुए हैं उसमें मतलब कुछ पागल वाला एक है था, वो वायरल हुआ था, हम लोगों ने नहीं किया था। अब सेट पे रहते हैं लोग तो वो डाल दिया होगा किसी ने, उसके बाद किसी ने डाला तो हमने भी डाल दिया था। तो <clears throat> है फिल्म आने दीजिए पूजा जी, वो सब वहीं पे रिवील होगी।
क्या क्या प्लानिंग है रिलीज़ को लेकर, क्या प्लानिंग है?
अभी तो मैं एडिट ऑलमोस्ट कंप्लीट हो चुकी है, फाइनल कट फाइनल कट चल रही है। इसके बाद डबिंग तो मान लीजिए दो तीन महीने तो भी अभी जाएंगे इस प्रोजेक्ट में। तो प्रोड्यूसर के यहाँ तो प्रोजेक्ट जब भी रिलीज़ करें, मैं तो मेकर हूँ, बना के देना है, प्रोड्यूसर का काम है कब रिलीज़ करते हैं, क्या है नहीं है।
जी, खेसारी जी के साथ बैक टू बैक आपकी बहुत सारी फिल्में हैं, ये फिल्में भी हैं, तो कितना बदलाव आपने पहली फिल्म से अब तक देखा है खेसारी जी में?
नहीं, बदलाव नहीं देखा है, वो मतलब रूट लेवल का आज भी है, इतना इतने बड़े स्टार होते हुए भी सेट पे वही जो मैंने जिला चंपारण में देखा था वही आज भी है। इम्प्रूवमेंट बहुत है उनमें, बहुत अपने आप को मेहनती इंसान है, तो इम्प्रूवमेंट उन्होंने बहुत अपने आप को किया है वो, लेकिन चेंजेस कुछ नहीं, मतलब जो सेट पे टाइम से आना, हर सीन में इन्वॉल्व होना, इस फिल्म में तो उनका सीन नहीं भी रहता था उस वक्त भी वो सेट पे बैठे रहते थे, इतनी कहानी के साथ वो मतलब इन्वॉल्व हो चुके थे इस फिल्म में।
जी, हाल ही में उनका एक स्टेज शो काफ़ी वायरल हुआ जहाँ पर वो स्टेज पर <laughs> शर्ट उतार कर काफ़ी इमोशनल हो गए, उस वो वीडियो देखा आपने, क्या कहेंगे उसको लेकर?
वीडियो मैंने मतलब देखा नहीं है वीडियो, लेकिन मैंने सुना कुछ कहीं शो में शायद गर्मी की वजह से उतारे होंगे या कुछ ऐसा कुछ।
आपको लगता है गर्मी की वजह से उतारे हैं वो?
चलिए नहीं, अब कुछ होगा, अब नहीं तो ऑडियंस का डिमांड होगा कुछ भी, अब मैं तो था नहीं हुआ तो मैं क्या बताऊँ।
जी, और भी फिल्में हैं आपकी, शेयर करना चाहेंगे? और क्या फिल्में लेकर आ रहे हैं?
<clears throat> जी अभी मैंने मैं चॉकलेटी स्टार ही बोलता हूँ, अरविंद अकेला कल्लू, मैंने दो फिल्में उनके साथ किया है जो अभी पोस्ट पे, एक अभी दुल्हा शायद दुल्हा धीरे धीरे चला ससुरारी गलिया, जो ट्रेलर अभी बहुत जल्द रिलीज़ होने वाली है, और एक हम मैंने की एस आर के मूवीज़ की राज, दो फिल्म मैंने कल्लू जी के साथ किया, तो मैंने उसको बेटा ही बोलता हूँ, वो भी बाबूजी पापा ही बोलता है। बहुत अच्छा कलाकार है, सेट पे एकदम वो एनर्जेटिक रहना, हर वक्त मैंने मैं जिस तरह हंसते रहता हूँ सेट के ऊपर एकदम मज़ा आता है कल्लू के साथ काम। अभी बैक टू बैक उसके साथ मेरी एक दो फिल्में हैं, अभी मैं करूँगा कल्लू जी के साथ, तो कल्लू जी भी मस्त है, मस्त है, बहुत अच्छा एक्टर, सीखने की ललक, और सबसे बड़ी बात है कलाकार का जो मतलब सेट पे जाना, एक एनर्जी रहना, एक हीरो मतलब हमारे फिल्म का दुल्हा होता है, दुल्हा जब एनर्जेटिक रहता है तो पूरी यूनिट एनर्जी, उससे कल्लू में भी बहुत है, पर लड़का काम एक से एक बढ़िया फिल्म कर रहा है, पोटेंशियल उस लड़के में है, तो मैं तो कर रहा हूँ और आगे भी उसके साथ कल्लू जी के साथ मैं काम करना चाहूँगा।
जी, खेसारी जी की जो फिल्म है फरिश्ता, फ़रिश्ते, उसमें गाने के बारे में आप जानना चाहेंगे, किस कितने गाने हैं, किन्होंने लिखे हैं, क्या है?
इसमें पूजा जी सात गाने हैं, जिसके म्यूज़िक डायरेक्टर हैं कृष्णा बेदर्दी जी, अच्छा, और राइटर हैं हमारे अरविंद तिवारी जी, इस फिल्म के लेखक हैं, डीओपी हैं R R Prince ji, fight master है दिलीप यादव जी, और डायरेक्टर तो मैं ही हूँ लाल बाबू पंडित, और मैंने कलाकारों का नाम बता ही दिया, और सब <clears throat> और पीआरओ हमारे संजय भूषण पटियाला जी ही हैं इस फिल्म में।
कोई और प्रोजेक्ट्स है खेसारी जी को लेकर जो अ, काम जिस पर आप फ़िल्में करने वाले हैं कुछ?
अभी प्लानिंग चल रही है, अभी तो हाल फ़िलहाल भी शायद अभी एक दो अभी प्रिंस सिंह राजपूत हैं, दीपक दिलदार हैं, इन लोगों के साथ कुछ वो चल रहा है जो मैं करने वाला हूँ, कल्लू जी के साथ भी करने वाला हूँ। तो तीन चार प्रोजेक्ट लाइन पे है जो, और जो अभी आहिस्ता आहिस्ता अनाउंस करूँगा उस फिल्मों का, सब वो मैंने प्री में चल रही है वो, वो फिल्में। और खेसारी जी के साथ तो प्लानिंग रहता ही है, साल में एक दो तो मैं करता हूँ उनके साथ, तो है।
और भी भोजपुरी के सुपरस्टार्स हैं जो भी दिनेश जी हैं, पवन जी हैं, क्या उनके साथ भी कोई फ़िल्म की बात हुई थी?
नहीं, अभी पवन जी के साथ तो आ, मैंने कोई काम नहीं किया है, भविष्य में करूँगा, ज़रूर करूँगा। जितने भी कलाकार हैं सबके साथ मैं काम करना चाहता हूँ, करूँगा ही। तो अभी तो जो प्रोजेक्ट सभी हैं तो मैं वो नहीं, मतलब साल में एक दो या तीन से दो से ज़्यादा मैं पहले एक ही करता था, अब तो दो तीन करता हूँ। तो क्योंकि चार फिल्में मेरे पोस्ट पर भी चल रही है, तो शूटिंग करने के बाद पोस्ट पर अभी ध्यान है। अभी राजा की आएगी बारात जिसमें खेसारी लाल यादव जी हैं, सुदीक्षा झा जी हैं, संयुक्ता रॉय हैं और सारे कलाकार हैं, उसमें अनुप अनुप अरोरा जी हैं, संजय पांडे जी हैं, सीपी भट्ट हैं, बहुत सारे कलाकार हैं उस जो अभी फिल्म रिलीज़ पे है वो फिल्म। उसके बाद दुल्हा धीरे धीरे है, उसके बाद राज फिल्म है जिसमें कल्लू जी हैं, उसके बाद फरिश्ता। तो चार फिल्में भी पोस्ट पे है, जो दो अभी चल रही है, दो पोस्ट रेडी हो चुका है, तो रिलीज़ पे हम लोग अभी ध्यान ध्यान दे रहे हैं। उसके बाद जो फिल्म अभी अगस्त से शायद कुछ मेरी नई नई जाने वाली है फ्लोर पे, बस यही प्लानिंग है अभी, उसी की तैयारी चल रही है मैडम।
जी अ, सर अ, जैसे कि थिएटर्स तक दर्शक अ, बहुत कम जा रहे हैं, थिएटर्स में दर्शकों को लाना अ, क्या आपकी फ़िल्में साबित होगी कि दर्शक सिनेमा घरों तक आएँगे?
हम्म।
अभी बहुत थिएटर्स की हालत बहुत ज़्यादा अच्छी नहीं है, लोग सिनेमा घरों तक नहीं आ रहे हैं, उसको लेकर क्या?
नहीं, उसकी जिम्मेवारी हम मेकरों की है। हमने हो सकता है अच्छी फिल्में नहीं दी, जो जब पहले आज पाँच छः साल पहले जब रिलीज़ होती थी तो मतलब लाठियाँ चलती थी थिएटरों में, थिएटर मारा मारी रहती थी। आज जो हमारे ऑडियंस हमसे दूर जा रहे हैं, तो शायद हम लोग मेकरों में चाहे कुछ हो, हम लोग सब्जेक्ट नहीं बने, ऑडियंस को नहीं लुभा पा रहे हैं। लेकिन आ, मुझे विश्वास है हम लोग भी सभी मेकर मेहनत कर, हम लोग मेहनत कर रहे हैं, जो जो हम लोग थिए, जो थिएटर के लिए सोच कर फिल्म बनाते हैं, तो कोशिश जारी है हम लोगों की जो कुछ ऐसी फिल्में हम लोग मतलब करें जो हम लोग ऑडियंस को लुभा पाएँ, ला पाएँ अपने जो हमारे भोजपुरी दर्शक रूठ गए हमसे, हमारे सिनेमा थिएटर में नहीं आ रहा, वहीं हिंदी फिल्में रिलीज़ हो रही है तो वही बिहार से आठ करोड़ दस करोड़ की बिजनेस कर रही है, और हमारी भाषा होते हुए भी हम लोग उस ऑडियंस को ही नहीं ला पा रहे हैं। तो हर मेकर की ही एक कोशिश है, हर हीरो जितने भी हमारे भोजपुरी इंडस्ट्री सभी के, मतलब फिल्म तो थिएटर की है, टीवी सैटेलाइट की तो चलिए बात की बात है, लेकिन अगर थिएटर अभी कोशिश है, देखिए मैं मैम बहुत अच्छी अच्छी फिल्में बनी हुई हैं, माता रानी से गुहार लगाता हूँ जो कोई भी फिल्म हमारी ऑडियंस को पसंद आए, जो फिर जो पहले का दौर था थिएटर का वो आ जाए। तो हम लोगों की कोशिश थिएटर को सोचकर ही हम लोग फिल्म सिनेमा का ये करते हैं।
तो शायद हम लोग में ही कुछ कमी कमियां हैं जो हम लोग ऑडियंस को नहीं ला पा रहे हैं।
ओटीटी का ज़माना है, लोग ओटीटी पे फ़िल्में रिलीज़ कर रहे हैं, ओटीटी भोजपुरी में भी ओटीटी आ गया है, तो आपको लगता है कि ओटीटी सक्सेस होगा भोजपुरी इंडस्ट्री में?
जी। जी। देखिए मैम, अभी जब कोई कुछ शुरुआत होती है ना तो वक्त लगता ही है और आहिस्ता आहिस्ता आज जब 2004 3-4 के पहले भोजपुरी साल में एक बनती थी, उसके बाद पाँच छः के बाद एक बड़ी एक इंडस्ट्री तैयार हुई भोजपुरी की। <clears throat> तो इसी तरह ओ टी टी का ये है तो अच्छी अच्छी अभी एक रजनीश जी बनाए थे परपंच, वो आई आई हुई थी, उसका रिस्पांस सुना मैंने अच्छा रहा। तो इस तरह है तो आहिस्ता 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 वो भी ग्रो करेगी सर। जब मैम वो ओ टी टी पी का समय आ, आया हुआ है तो ज़रूर हमारे जो भोजपुरी भाषी आज कम नहीं है, बहुत है। तो मुझे तो लगता है जो आज नहीं तो कल वो मुकाम मिलेगी ओ टी टी चैनल को।
जी, अ, कुछ कहना चाहेंगे फैंस को और आपकी फिल्मों फ़िल्में आने वाली है उसको लेकर?
मैं तो हर वक्त यही कहना चाहता हूँ, किसी भी मेकर की फिल्म जो भी छोटी या बड़ी फिल्म ले लेनी तो फिल्म फिल्म होती है। <clears throat> तो मैं ऑडियंस से यही गुजारिश करता हूँ जो प्लीज़ बहुत मेहनत लगती है एक फ़िल्म बनाने में, बहुत मेहनत लगती है। तो आप लोग से हाथ जोड़ कर गुजारिश है कि आप लोग थिएटर तक जाएं, अगर अच्छी नहीं है तो वहीं गाली दें, अगर अच्छी है तो प्रोत्साहन करें फिल्म को। लोगों को थिएटर तक <clears throat> आप लोग माउथ पब्लिसिटी से बड़ी पब्लिसिटी कुछ नहीं होती है। तो मैं अपने भोजपुरी ऑडियंस से यही आग्रह करता हूँ कि प्लीज़ थिएटर तक जाएं, आशीर्वाद अपना दे। अगर अच्छी है तो उसको अच्छी बोले, जो बुरा है ख़राब फिल्म है तो चलिए कोई है तो उसको, लेकिन जो अच्छी फिल्म है तो उसको तो आप लोग वो दीजिए। मैं ही गुजारिश अपने ऑडियंस से करता हूँ। और बहुत बहुत धन्यवाद पूजा जी और लहरें चैनल को जो आपने अपना कीमती समय मेरे को दिया मीन इंटरव्यू के लिए, तो बहुत बहुत धन्यवाद Pooja ji.
Thank you so much.
Thank you, thank you ma'am.